प्रबंदन और पुलिस प्रशाशन लोग को देखने के लिए भारी तादाद में परेटक उमड रहे हैं लेकिन दोब्राचाटे पुल प्रबंदन और पुलिस प्रशाशन लोग निर्मान विवाग की लापरवाही परेटकों की जान पर भारी पढ़ने का आसार बन गया है क्योंकि डोबरा चाटी पुल पर लगातार बढ़ रही परेटकों की तादात की सुरक्षा के लिए ना तो पुलिस मौके पर है और ना ही पुल प्रबंदन के द्वारा कोई सुरक्षा की विवस्ता की गई है इसके साथ ही डोबरा चाटी फुल के उपर तेजी से चल रहे बाइक सवार परेटकों की जान जोखिम में डाल रहे है आपको बता दें कि आज कल डोबरा चाटी फुल पर हर दिन 6 बजे से 8 बजे तक फसाद लाइट जलाई जाती है जिसको देखने के लिए बाहर से परेटक भारी मातरा में आ रहे हैं लेकिन बाइक सवार नियमों को ताक पर रखते हुए पुल के उपर स्टंट के साथ साथ तेजी से चल रहे हैं यहां तक की मानकों की अंदेखी करते हुए बाइक पर 4-4 लोग सवार हुकर तेजी से भाग रहे हैं जिससे पुल के उपर फसाद लाइट देखने आ रहे हैं परेटक को नुकसान पहुँचने की संभावना बन गई है लेकिन यहां पर ना तो पुलिस प्रसाशन मौके पर है और ना ही डोबरा चाटी पुल प्रबंधन इन बाइक सवारों पर कारवाई करने को तयार है वहीं जब हमारी पुल प्रबंधन और लाइट मैनेजमेंट देख रहे करमचारियों से बात हुई तो उनका कहना था कि हमने कई बार जिला प्रसाशन और पुलिस प्रसाशन से यहां पर परेटकों की सुरक्षा के लिए पुलिस की डिमांड की है ताकि पुल के उपर अभधरता वा बाइक से स्टंड करने वाले शरारती तत्वों के खिलाफ कारवाई की जा सके लेकिन अभी तक यहां ना पुलिस की विवस्ता हुई है अगर जल्द ही यहां पर पुलिस की विवस्ता नहीं की गई तो यहां पर कुछ भी दुरगटना घट सकती है इस समद्ध में तो हम क्या कहें सब हमारे पास उनको कंट्रोल करने के कोई सादन नहीं है जो चीज माइक पर हम बोल सकते हैं एतियात के तौर पर कोई चीज बोली जा रही है अब कुछ लोग समझ रहे हैं कुछ नहीं समझ रहे हैं तो यहां कि यह कारभाई ही हो रही है एस्पी साब को लिग दिया गया है हमारे दिबाद में इसी करब के ना तो यह करें कि साइब कुलिस अप यहां पर आजाईगी तो कंट्रोल नहीं हो गया है